गूढ दल पालक बनाने जाये हैं यहां पर नाखपुर साइड में इसे दाल भाजी या पातडभाजी भी कहा जाता है हम पालक दाल त्वर दाल और चनी की दाल को मिक्स करके बॉल किया है यहां पर कुछ लोग मुंख़ली भी डालते हैं जब अगर आप डालना चाहते हैं तो इसे वक्त उसमें मुंख़ली भी साथ में बॉल कर लेगें यह थोड़ा सा मैंने गार्लिक जिंगर प्रश करके रखा हैं यह तोमेटो प्रश करके हैं और बाकिके जो हमको इंग्रेजि हमारे मिर्ची, धनिया पाउडर, सॉल्ट, राई, जीरा, गर्म मसाना तो चलते हैं अक्सर खाना क्ले पॉर्ट में ही बनाती हैं क्ले पॉर्ट को डारे के हम भीट पर नहीं रख सकते हैं थोड़ा सा ओयल डालके आप इसको गैस पर चड़ा सकते हैं सबसे पहले हम लोग इसमें थोड़ा सा राई डालेंगे राई थोड़ी क्रैक हो जाए उसके बाद थोड़ा सा जीरा डालते हैं और हमने यह जो तिंचे गार्ली का क्रश रखा है उसको भी डाल देते हैं थोड़ा चला लेके हों जब हम यूज करें हैं तो हमेशा याद रखें इसके लिए उड़न स्पैचूला या उड़न स्पून ही यूज करें थोड़ा सा पिंक ब्राउन हो जाए उसके बाद हम आगे की प्रोसेस करते हैं अब हमारा जिंचर गार्लिक थोड़ा सा ब्राउन दिख रहा है चली अब इसमें हम मसालें आड़ कर देते हैं थोड़ इसी हल्दी डालेंगे क्योंकि हमने दाल में भी हल्दी डाली है मिर्ची आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं इतना थीखा खाते हैं दनिया पाउडर आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं आपके टेस्ट के अनुसार और थोड़ा सा गर्म मसाला आड़ करते हैं इसको थोड़ा सा दो मिनिट भून लेंगे जब लेंडेये अब हम अपने पालक डाल देते हैं इसमें हमें पालन दाल द इए से थोड़ा सा निटे लेते हैं दो मिनिट चलाने के बान में थल्का सज़ज़े शॉते हो जाए आपर हमने ज beet appli नीट क्रश है कर दो डाल देंगे जब आप क्ले पॉट में खाना बनाते हैं बहुत ही दिल को अच्छा लगता है एक साटिस्फेक्शन मिलता है तोड़ी सी केर लेनी पड़ती है क्ले पॉट के लिए इसको हम दो मिनिट ढाग देते हैं इसमें अब हम अपनी टामाटर डाल देते हैं और इसको दो मिनिट हम लोग भून लेंगे अच्छे से ताकि वो तेल छोट जाए उसमें हमारी पालक अब काफी अच्छे से पक चोकी है अब इसमें हम अपना डाल डाल देते हैं कि इसको हम दस मिनिट इसी तरह से पकने देंगी अच्छे मिनिट हो चुके हैं हमारी दाल बहुत अच्छे से पक चुकी हैं देख लीजे आप आप इसे दाल पराथा रोटी के साथ खा सकते हैं थैंक यू फ्रेंट्स मिलते हैं अगली रेसेपी में बाई